उमरिया जिला से लगा सहरा ग्राम पंचायत के ग्राम अमलाई के निवासी रमेसुरा रुदास के खेत में हाथी द्वारा धान की फसल को पूर्ण रूप से चपेट कर दिया गया। Bandhavgarh national park Koriya area से लगभग 35 हाथियों जो बरेहुद होते हुए घुन्नूस अमलाई में बीती रात 27 सितंबर को करीब गरीब किसानों के दो हेक्टेयर भूमि में लगा धान की फसल को पूर्ण रूप से तबाह कर दिया गया, जिसकी सूचना कर कर करेली बीट घाट जिला लाल को दिया गया, जो मौके पर आकर मुआयना कर किया गया। किसान का कहना है कि किस दो हेक्टेयर की खेती में से अपने घर के 26 सदस्यों का वर्ष भर भर भरण पोषण कर हूँ। खेती में लग, लगभग साठ हजार रुपये खर्च लगा और इसमें साल भर में मुझे लगभग एक लाख रुपए की आय होती है, जिसमें मैं वर्ष भर अपने परिवार को पालता हूँ। लेकिन जिस तरह से नुकसान हुआ, अब मेरा भरपाई कैसे होगी, मैं बहुत चिंतित हूँ। इस कोरोना काल में एक और बेरोजगारी का तांडव मचा है, वहीं दूसरी ओर जो कुछ हमको खाने को मिलता था खेती से, वह भी पूर्ण रूप से चपेट हो चुका।
मोतीलाल रैदास सर जी, ग्राम अमलाई घुनसू का हूँ सर,
कौन सा लगता है?
सेहरा टोला।
तो
सर जी कल बीती रात सत्ताईस नौ दो हज़ार बीस को नेशन जंगल नेशनल पार्क बांधवगढ़ से ताला से छूटकर पंद्रह नंग हाथी आकर बीती रात एक बजे हमारे यहाँ आकर और खेत में घुसकर और खाकर उस खड़ी धान की फसल को नष्ट कर दिया गया हाथी द्वारा। सर जी हाइब्रिड का वो था बिजहा था धान, तो उसको रोपा लगा लगाए हैं और साठ हज़ार लागत लगी है, उसमें हमको उपज मिलता रहा नब्बे से एक लाख तक की। तो सर अब नष्ट कर गए, अब हम गरीब कहाँ से पाएँगे। अब सर जी उसी लागत से हमारा मान लीजिए जो धान की फसल रहा उसी में से हम छब्बीस सत्ताईस लोग जीते खाते रहे, जीवन यापन करते रहे। अब बताइए कि वो खाकर चले गए हाथी के द्वारा, अब हम कहाँ पाएँगे, कहाँ किस पर निर्भर रहेंगे।
प्रशासन से मांग करते हैं कि यही मदद करें।
शासन प्रशासन से मांग करते हैं श्रीमान जी कि हमारा जो नुकसान हुआ है उसका मुआवजा उचित मूल्य पर दिलाया जाए।
क्या नाम है आपका?
रमेश्वरा घुनसू अमलाई। मोरे ख्यात का पूरा हाथी आके और धान माने सब चर गए हैं।
हाथी पंद्रह मूड़ा रहे हैं साहब।
ये
या कल के रात पाँच एकड़ की पलाटी है। धान हाइब्रिड के साठ हज़ार
सौ
छब्बीस लोग हन दादू।
हो।
खेती में हन दादू।
दिए हो अभी।
अभी माने वह पटवारी साहब का लिखाई पढ़ाए हन और जंगल विभागन का फॉरेस्ट गार्डन का है। अब जो हमार नुकसान हुई गा है दादू साहब तो सरकार हम ही यह निवेदन लगाए हन कि आखिर हमार दया
कहते हो।
ए, हम ही नुकसान मिलो चाहिए दादू।
लागत हो, आय होती।
नब्बे हज़ार का अंदाज माने होत रहो है।